bihar board परीक्षा के नंबर वन चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग जो कवर करने वाले एक हिंदी के मॉडल सेट, जो दोस्तों आपको बहुत इंपॉर्टेंट है इस वीडियो को देखना। अगर आप इस वीडियो को देखकर अगर आप जो है जवाब दे पा रहे हैं 100 में 100, दोस्तों इसका मतलब कि आपका जो है बिल्कुल तैयारी हो चुकी है। अगर आप नहीं दे पा रहे हैं तो आपको जो पढ़ने की ज़रूरत है और अच्छी तरीके से इस वीडियो को देखने की ज़रूरत है, क्योंकि दोस्तों क्या है कि मॉडल सेट से सो बहुत सारे प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। सो आज मैं जो लेकर आया हूँ ये पूरे जो है मॉडल सेट है जो bihar board से रिलेटेड यानी 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न है। दोस्तों सारे प्रश्नों को आपको बहुत अत्यंत जो है देखना जरूरी है। जो सो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। देखिए क्वेश्चन नंबर एक यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि बाल कृष्ण भट्ट के युग के साहित्यकार थे। तो बालकृष्ण भट्ट के युग के साहित्यकार कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, एक नंबर का जो राइट आंसर होगा ए नंबर हो जाएगा, नहीं भारतेंदु युग, भारतेंदु युग यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 100 नंबर को देखने वाले हैं, सभी को आप लोग को एक एक से देखना है। ठीक है, यहाँ पर देखिए बाल बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताएं। तो यहाँ पर जो दोस्तों क्या राइट आंसर होगा दूसरा नंबर का, तो ए नंबर हो जाएगा, नहीं बाल कृष्ण भट्ट यहाँ पर हो जाता है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। यहाँ पर तीन नंबर बोला जा रहा है, कह रहा है कि उसने कहा था शीर्षक कहानी के रचयिता का नाम बताएं। तो उसने कहा था शीर्षक कहानी के रचयिता का नाम क्या है, तो यहाँ पर तीन नंबर का ए नंबर हो जाएगा, नहीं चंद्रधर शर्मा गुलेरी का हो जाएगा। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर क्या चार को देखेंगे। चार नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि गुलेरी का मूल निवास स्थान कहाँ था। तो गुलेरी का मूल निवास स्थान कहाँ था, तो इसका जो राइट आंसर होगा चार नंबर का, तो डी नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों गुलेर कांगड़ा हिमाचल प्रदेश, यहाँ पर राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, तो ये सारे प्रश्न आपको जो है देखना है, सारे प्रश्न को। संपूर्ण क्रांति शीर्षक भाषण किसने दिया था, तो यहाँ पर जो दोस्तों पांच नंबर का क्या हो जाएगा, पांच नंबर ए नंबर हो जाएगा, यानी जयप्रकाश नारायण हो जाएगा। दोस्तों इस वीडियो को अगर आप अच्छी तरीके से देख ले रहे हो तो क्या होगा कि आपको बहुत सारे प्रश्न जो है एग्जाम को सेम सेम देखने को मिलेगा। सो देखना है पूरे वीडियो को। अब यहाँ पर देखिए बिहार के छात्र आंदोलन का जेपी का नेतृत्व किसने किया, तो छह नंबर का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो बी नंबर यानी उन्नीस सौ सैंतालीस राइट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर क्या हम लोग सात नंबर को देखेंगे। क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि किस पाठ में कहा गया है जिस पुरुष की नारीत्व नहीं अपूर्ण है। तो दोस्तों सात नंबर का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो बी नंबर यानी अर्धनारीश्वर यहाँ पर बी नंबर हो जाएगा। अब देखते हैं आगे की ओर क्वेश्चन नंबर आठ को यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, अर्धनारीश्वर शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताने के लिए बोला है। तो दोस्तों आठ नंबर का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाता है, तो ए नंबर हो जाएगा, Ramdhari Singh Dinkar right answer A number हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर क्या नौ नंबर की ओर। तो देखिए नौ नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि अज्ञेय का पूरा नाम क्या है, तो अज्ञेय का पूरा नाम क्या है, तो यहाँ पर नौ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो बी नंबर यानी सच्चिदानंद सिन्हा हो जाएगा, सच्चिदानंद हरिधन वात्स्यानंद अज्ञेय हो जाएगा। ठीक है, चलिए दोस्तों अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर। तो यहाँ पर दस नंबर क्या बोला जा रहा है, किस पाठ में आया है, तीन बज गए, चार बज गए, ग्यारह बज गए। तो यहाँ पर दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो बी नंबर यानी रोज में आया है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, किस पाठ की उक्ति है विपत विपत्तियां विपूर्ण व्यक्ति को पूर्ण बनाने वाली है। तो यहाँ पर दोस्तों कौन सा हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर ग्यारह नंबर का क्या हो जाएगा, तो बी नंबर, यानी क्या बोला है, एक लेखक और एक पत्र में आया है ये उक्ति। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं बारह नंबर प्रश्न क्या बोला है, एक लेखक और एक पत्र शीर्षक पाठ के लेखक कौन है। तो यहाँ पर जो दोस्तों बारह नंबर का क्या हो जाएगा, ए नंबर यानी भगत सिंह राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। देखिए प्रश्न क्या बोला जा रहा है, बारह कह रहा है कि सदा नीरा निबंध के निबंधकार का नाम बताएं। तो यहाँ पर तेरह नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ए नंबर हो जाएगा दोस्तों, जगदीश चंद्र माथुर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि चौदह नंबर चौर कैसे ताल है, तो चौर जो है कैसे ताल है, यहाँ पर चौदह का ए नंबर हो जाएगा, उथले, क्या है उथले है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि सिपाही की माँ निम्नांकित में से कौन है। तो सिपाही की माँ निम्नांकित में से यहाँ पर कौन है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा बिशनी हो जाएगा। ठीक है, बिशनी। अब दोस्तों आगे नंबर देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या सोलह बोला जा रहा है, मोहन राकेश के बचपन का क्या नाम था। तो मोहन राकेश के बचपन का नाम क्या था, तो सोलह का राइट आंसर ए नंबर यानी मदन मोहन गुगलानी हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या बोला जा रहा है, परगीत और समाज शीर्षक निबंध के पुस्तक से लिया गया, यानी किस पुस्तक से लिया गया है। तो सत्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, यानी वाद विवाद वाद विवाद संवाद से लिया गया है। अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है जूठन क्या है, तो जूठन क्या है, तो यहाँ पर अठारह नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, चलिए तो डी नंबर हो जाएगा, नहीं आत्मकथा है, जूठन क्या है आत्मकथा है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर क्या देखेंगे उन्नीस नंबर क्या बोला जा रहा है, मलयज ने किस विषय में एम ए किया था। तो मलयज ने किस विषय में एम ए किया, तो उन्नीस का राइट आंसर बी हो जाएगा, अंग्रेजी में जो है एम ए किया था। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर क्या है दोस्तों, देखिए बीस नंबर, हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है। तो हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक और बीस का राइट आंसर बी नंबर मलयज हो जाएगा, मलयज। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस नंबर क्या बोला जा रहा है, पर कह रहा है कि तिरछी कहानी किस प्रकार की है, तिरछी जो कहानी किस प्रकार की है, तो इक्कीस का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो ए नंबर हो जाएगा, उत्तर आधुनिक त्रिसादी हो जाएगा, त्रिसादी। ठीक है, चलिए बहुत अच्छा दोस्तों, आप लोग जवाब दीजिए फटाफट। यहाँ पर देख लेते हैं क्या बाईस नंबर किस पार्ट में उक्ति आई है, जहां भय है वहां मेघा नहीं हो सकती। तो 22 का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो 22 का डी नंबर हो जाएगा, नहीं शिक्षा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस नंबर क्या बोला जा रहा है, शिक्षा शीर्षक निबंध किसने लिखा है, शिक्षा शीर्षक निबंध किसने लिखा है। तो यहाँ पर तेईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो यानी ए नंबर हो जाएगा, जे कृष्णमूर्ति हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या बोला जा रहा है, जायसी किस शाखा के कवि हैं, जायसी किस शाखा के कवि हैं, तो चौबीस का राइट आंसर बी नंबर यानी प्रेम मार्गी हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर क्या देखेंगे पच्चीस नंबर, चलिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि मलिक मोहम्मद जायसी का निवास स्थान कहाँ है? मलिक मोहम्मद जायसी का निवास स्थान कहाँ है? तो पैंतीस नंबर का राइट, पच्चीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी क्या जायस कब्र अमेठी उत्तर प्रदेश यहाँ पर हो जाएगा। अब देख लेते हैं अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि किसने सूरदास से कहा सूर्योदय के ऐसी घिघियात काहे हो, कुछ भगवत लीला वर्णन करो। तो यहाँ पर 26 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, 26 नंबर का ए नंबर हो जाएगा दोस्तों, यानी वल्लभाचार्य हो जाएगा, गुरु वल्लभाचार्य। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या देखेंगे, 27 नंबर, क्या बोले सूरदास किस भाषा के कवि हैं? सूरदास किस भाषा के कवि हैं? तो इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी ब्रज भाषा के कवि हैं। अब देख लेते हैं अगला प्रश्न 28 नंबर क्या बोला जा रहा है, तुलसीदास के दीक्षा गुरु का नाम बताएं। तुलसीदास के दीक्षा गुरु का नाम क्या है? तो 28 का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा, नर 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 हरिदास, ठीक है दोस्तों, नर हरिदास यहाँ पर हो जाएगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, उन्नीस नंबर उनतीस नंबर, कवितावली के रचनाकार है, कवितावली के रचनाकार कौन है? तो इसका उनतीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर, तुलसीदास हो जाएगा, तुलसीदास। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की ओर। तीस नंबर क्या बोला, नाभादास किस युग के भक्ति थे? नाभादास किस युग के भक्ति थे? तो इसका तीस नंबर का डी नंबर यानी भक्ति काल के, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस। सारे प्रश्नों को अगर हम लोग देख लेते हैं दोस्तों तो ये सारे प्रश्न आपको बोर्ड एग्जाम में पूछने की पूरी संभावना है। भूषण को आ, क्या है, आ, भूषण को भूषण की उपाधि किसने दी थी? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी क्या बोला जा रहा है, रुद्र राजा रुद्र शाह ने लिखे हैं, ठीक है। यहाँ पर राइट आंसर यानी राजा राजा रुद्र शाह हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस, क्या बोला जा रहा है, कह रहा है, देखिए कह रहा है कि जयशंकर प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? तो जयशंकर प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था दोस्तों? तो बत्तीस का डी नंबर हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, वाराणसी हो जाएगा। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या तैंतीस को देखेंगे, क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि पुत्र वियोग शीर्षक कविता सुभद्रा कुमारी चौहान की किस पुस्तक से ली है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तैंतीस नंबर का, तो तैंतीस का राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पर अच्छी तरीके से देख लीजिए, सी नंबर हो जाएगा, नहीं मुकुल से ली गई है, ठीक है, मुकुल से। अब यहाँ पर दोस्तों अच्छी तरीके से देख लीजिए, बत्तीस नंबर हम लोग नहीं देखे, जयशंकर प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था, तो बत्तीस का right answer D number Varanasi, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या देखेंगे हम लोग, चौंतीस नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि प्रकृति वर्णन से संबंधित कविता है, तो चौंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर, यानी क्या हो जाएगा, उषा हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर क्या पैंतीस नंबर, क्या बोला जा रहा है, जन जन का चेहरा एक शीर्षक कविता के रचयिता कौन है? तो यहाँ पर दोस्तों इसका यानी हो जाएगा राइट आंसर पैंतीस का ए नंबर हो जाएगा, यानी क्या है, गजानंद माधव मुक्तिबोध हो जाएगा। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस की ओर। क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि आधुनिक सॉरी अधिनायक शीर्षक कविता के कवि का नाम बताए। तो छत्तीस का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए नंबर यानी रघुवीर सहाय हो जाएगा। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस की ओर। क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि कविता सॉरी कवि रवि रघुवीर सहाय का जन्म कहाँ हुआ था। तो सैंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर यानी क्या हो जाएगा, लखनऊ उत्तर प्रदेश हो जाएगा। अब दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि प्यारे नन्हे बेटे को कविता में लोहा किसका प्रतीक है। तो अड़तीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी नंबर हो जाएगा, यानी कर्म का, ठीक है, यहाँ पर कर्म का हो जाएगा। अब दोस्तों अड़तीस उनचास नंबर देख लेते हैं, क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि प्यारे बेटे नन्हे को कविता किस संग्रह से ली गई है। तो उनचालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, सब कुछ होना बचा रहेगा, बी नंबर हो जाएगा। अब देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर चालीस, क्या बोला जा रहा है, खेत रहना शब्द का अर्थ है, खेत रहना शब्द का अर्थ है। तो दोस्तों चालीस नंबर का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो बी नंबर हो जाएगा, नहीं मारा जाना, मारा जाना। ओके चलिए दोस्तों अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस, क्या बोला, हार जीत कविता के कवि का नाम बताए। तो हार जीत कविता के कवि का नाम बताने के लिए बोला है, तो यहाँ पर इकतालीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी अशोक वाजपेयी हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर क्या है, बयालीस, गाँव का घर शीर्षक कविता के कवि का नाम बताएं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, बयालीस का, तो ए नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा, ज्ञानेंद्र पति। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर देखेंगे तैंतालीस नंबर क्या बोला जा रहा है, पहला सम्मान ज्ञानेंद्र पति को कब दिया गया था। तो दोस्तों तैंतालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो बी नंबर हो जाएगा, यानी दो हज़ार छह में दिया गया था। अब देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि पेशगी शीर्षक कहानी के रचयिता का नाम बताएं। तो चौवालीस का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा, यानी हेनरी लोपोज हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर क्या है, पैंतालीस नंबर, हेनरी लोपोज कहाँ के रहने वाले थे। तो पैंतालीस का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी कांगो हो जाएगा, कांगो। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या छियालीस, सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, छियालीस नंबर का बी नंबर यानी लालच देना हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, क्या बोल रहा है, अपने पैरों पर खड़ा होना मुहावरे का अर्थ होगा। तो इसका सैंतालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, अच्छी तरीके से जवाब दीजिए, बी नंबर यानी स्वावलंबी होना, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, क्या बोल रहा है, गाल बजाना मुहावरे का अर्थ है। तो गाल बजाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, तो अड़तालीस का राइट आंसर ए नंबर यानी डींग हाँकना, ठीक है, डींग हाँकना हो जाएगा। अब दोस्तों क्वेश्चन देखेंगे हम लोग उनपचास नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि जी चुराना का अर्थ है। तो जी चुराना का अर्थ क्या होता है, तो इसका उनपचास नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर बी नंबर हो जाएगा, ठीक है, यानी किसी काम से भागना, किसी काम से भागना, ठीक है। अब देख लेते हैं पचास नंबर प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि ईंट का जवाब पत्थर से देना, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो दोस्तों यहाँ पर जो हो जाएगा यानी क्या है, किसी क्या हो जाएगा, यानी पचास नंबर का पचास का राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी किसी की दुष्टता का करारा जवाब देना। किस, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो दोस्तों हम लोग 50 ऑब्जेक्टिव को कवर किए हैं, इसमें जो दोस्तों 100 प्रश्न है, लेकिन हम लोग कितना को 85 को कवर करेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है जिससे आप लोग नहीं देखते। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो इतना ही तक।